दुरुक के मानास भवन में राजपू शत्री महासभा चतिसगर की तत्वाधान में आदर्स सामुहिक विवाह का आयोजन किया गया जिसमें पांच जोडों की शादी विधिवत रिती दिवाज और धुम धाम और गाजे बाजे के साथ की गई महासभा के प्रदिकारी व उप समीथ दुर के प्रदिकारियों गर्ण एवं सामुहिक विवाह प्रभारी गर्ण ने जानकाई देते हुए बताया कि 1998 से इस महासभा के रत्वाधान में अब तक सैकरों जोडों की निशुलक शादी हो चुकी है आर्थिक रूप से कमजोर वधुपक्ष को महासभा की ओर से सहयोग भी प्रदान किया जाता रहा है राजजिस्तरी राजपु चतरी महासभा दर्श सामुहिक विवाह में वर एवं वधुपक्ष के पारिवारिक सदस्य बड़ी संख्या में मौजुद रहे कि द्वारा निश्चुल के साधी का आयोजन किया जा रहा है जिसमें जो गरीब परिशितिक जो हमारे एक पक्ष रहते हैं वधुपक्ष उनको आर्थिक रूप से महासभा की ओर से उनको सहयोग किया जाता है कि छाधी की परशात समाज की उग्देश यह रहता है कि घर्चिली जो हो रही आज की दुनिया में उस घर्चिली शाधी में रोक लगाने हैं तू महासभा के द्वारा इज़ित है उसमें हम सम्मिल्ध होना चाहते हैं प्रांति 36 गड़ इसवर्य विलाजपूर से भी है उदर दमदा से भी है वेरला से यह ऐसे पांच जोड़ा हमारे पास आए हैं सब्सक्राइब करते हैं जो पूरे 36 गड़ से राइपूर से विलासपूर से विलासपूर से सब्सक्राइब सब्सक्राइब करते हैं जो नहीं देता है तो इसको करते हैं और जो नहीं देता है सब्सक्राइब करते हैं सब्सक्राइब करते हैं यहां पर पांच जोड़े का साधी हो रहा है समाज द्वारा यहां वैसे ब्यवस्ता निशूलक रहता है यह दि जो अक्षम परिवार हैं तो उनको हम पूरा निशूलक साधी कराते हैं यहां पर जोड़े पूरे 36 गड़ के हैं पूरे 36 गड़ रिजन में हमारा सहिती सुख समीती है सभी उप समीती में प्रचार यहां के लोगों पूला जाता है कि आप जो इच्छूप हैं तो उनको बुलाते हैं और यहां निशूलक ब्यवस्ता रहता है यहां परिशार निशूलक से नसीम फारुकी की रिपोर्ट